तो दोस्तों अगर आपका फ़ोन भी काफ़ी स्लो चार्ज होता है, आप जब भी अपने फ़ोन को चार्ज करते हैं तो दोस्तों आपका फ़ोन चार्ज होने में दो घंटे, ढाई घंटे या फिर तीन घंटे तक लगाता है। तो ऐसे में दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम आपको आपके फ़ोन की चार ऐसी सिंपल सी सेटिंग बताएंगे जिन्हें दोस्तों जा कर के अपने फ़ोन में कर देना है। उसके बाद दोस्तों यकीन मानना आपके फ़ोन की जो चार्जिंग की स्पीड है वो इतना ज़्यादा बूस्ट हो जाएगी, इतना ज़्यादा बढ़ जाएगी कि दोस्तों आपको खुद यकीन नहीं होगा। और दोस्तों जैसे आप जब नया फ़ोन होता है तो बहुत अच्छे से जल्दी से चार्ज होता है, बिल्कुल वैसे ही नए फ़ोन जैसा चार्ज होने लगेगा और आपका फ़ोन 30 से लेकर 40 मिनट के अंदर फुल चार्ज हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इस वीडियो को बहुत ही अच्छे से ध्यान से पूरा एंड तक जरूर देखना। और दोस्तों जो चौथे नंबर पर हम आपको सेटिंग बताएंगे, ट्रिक बताएंगे, उस ट्रिक को तो आपको ज़रूर देख के जाना है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों को यहाँ पर इस बटन को प्रेस करके वीडियो को लाइक कर देना है। उसके बाद सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना है, कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है। आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना है नाइस ट्रिक, इस तरीके से नाइस ट्रिक लिख के सेंड कर देना है। उसके बाद आपको बैक आना है और इस वीडियो को अपने जितने भी दोस्त हैं, व्हाट्सएप पर ग्रुप्स हैं, वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना है। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों जैसा कि मैंने शुरुआत में बताया कि अब मैं आपको आपके फ़ोन की चार ऐसी अल्टीमेट खुफिया सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा जिन्हें दोस्तों आप ऑन कर देंगे, उसके बाद आपका फ़ोन इतना फास्ट चार्ज होगा कि दोस्तों आपको खुद यकीन नहीं होगा। बस दोस्तों अब आप लोग इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से पूरा एंड तक देखना और चौथे नंबर की सेटिंग तो आपको ज़रूर देख के जाना है। तो सबसे पहली सेटिंग करने के लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। अब दोस्तों आप जब सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको ऊपर सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो इस पर आपको टैप करना है और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है ऑटो ऑप्टिमाइज। तो इस तरीके से आपको ऑटो ऑप्टिमाइज जैसे ही आप लिखेंगे तो यहाँ पर आपको ऑटो ऑप्टिमाइज की सेटिंग मिल जाएगी। अब दोस्तों ये सेटिंग एक हिडन सेटिंग होती है जो कि हर एक फ़ोन में दी हुई होती है, लेकिन लोगों को इसके बारे में पता ही नहीं होता, लोग जानते ही नहीं हैं। लेकिन अगर आप इसे सर्च करेंगे तो ये फ़ौरन आपको हर एक फ़ोन में मिल जाएगी। अब दोस्तों ये सेटिंग बंद होगी। अब देखिए दोस्तों इसका काम क्या होता है कि सबसे पहले तो आपको इसे ऑन करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टाइम सेट कर देना है। जैसे कि आप देखते हैं मैंने सेट किया हुआ है तीन बजे का, तो आप जो भी टाइम सेट करें, मैंने सुबह के तीन बजे सेट कर दिया है, तो आप जो भी टाइम सेट करेंगे उसके बाद आपको डन पर सेट कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर इससे क्या होगा कि आप जैसे ही सुबह के तीन बजेंगे हमारे फ़ोन में, हमारा फ़ोन जो है अपने आप से जो है ऑप्टिमाइज हो जाएगा, यानी कि हम सो रहे होंगे हमारा फ़ोन अपने आप ऑप्टिमाइज होगा। अब दोस्तों फ़ोन ऑप्टिमाइज एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे दोस्तों हमारा फ़ोन बिल्कुल क्लीन हो जाता है, साफ़ सुथरा हो जाता है और बहुत अच्छे से चार्ज होता है, गर्म नहीं होता है, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो इस सेटिंग को करने से दोस्तों रोज़ आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली ऑप्टिमाइज हो जाएगा और आपके फ़ोन की चार्जिंग स्पीड कभी स्लो नहीं होगी। तो इस सेटिंग को ऑन करने से आपकी चार्जिंग स्पीड दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी, बढ़ जाएगी।
उसके बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन के अंदर सेकंड सेटिंग ऑन करनी है। तो अब दोस्तों सेकंड सेटिंग ऑन करने के लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है और उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। अब दोस्तों नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग दिखाई देगी लोकेशन की, तो आपको यहाँ पर चले आना है। अब दोस्तों यहाँ से आपको लोकेशन वगैरह कुछ भी बंद नहीं करना है, आपको सिंपली यहाँ पर एक सेटिंग दिखाई दे रही है लोकेशन सर्विसेज की, तो यहाँ पर आपको आना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे दो सेटिंग दिखाई दे रही है, वाईफाई स्कैनिंग, ब्लूटूथ स्कैनिंग। अब दोस्तों ये दोनों सेटिंग जो होती हैं वो हर एक फ़ोन में ऑन होती हैं। अब अगर दोस्तों आपका यहाँ से आप देखते हैं हमारा वाईफाई भी बंद है और ब्लूटूथ भी बंद है, लेकिन फिर भी ये दोनों सेटिंग ऑन है, तो बैकग्राउंड में क्या होता है कि हर समय हमारा फ़ोन जो है वाईफाई का कनेक्शन और ब्लूटूथ का कनेक्शन स्कैन किया करता है। इससे दोस्तों हमारा फ़ोन काफ़ी स्लो चार्ज होता है। तो इन दोनों सेटिंग को आपको हमेशा बंद करके रखना है, इनका कोई काम नहीं है। ओके, तो इन सेटिंग को बंद करने से दोस्तों आपकी चार्जिंग स्पीड भी बढ़ेगी और आपका फ़ोन काफ़ी फास्ट चार्ज होगा। तो ये दोस्तों दो सेटिंग आपको करनी है। उसके बाद दोस्तों अब आपको तीसरी सेटिंग करनी है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब कई बार क्या होता है दोस्तों, हमारे फ़ोन में कुछ ऐसे एप्लीकेशंस होते हैं जो बैकग्राउंड में इतना ज़्यादा रन करते रहते हैं कि हम अपने फ़ोन को तो चार्जिंग पर लगाते हैं, लेकिन उन एप्लीकेशन की वजह से हमारा फ़ोन जो है काफ़ी स्लो चार्ज होता है। लेकिन अब दोस्तों हमें पता कैसे होगा कि वो कौन से एप्लीकेशन है जिनकी वजह से हमारा फ़ोन स्लो चार्ज हो रहा है। तो काफ़ी सिंपल है दोस्तों, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाएंगे, यहाँ पर आना है और आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है बिल्ड नंबर। तो इस तरीके से आपको बिल्ड नंबर लिख के सर्च करना है। आप दोस्तों यहाँ पर आप जैसे सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर जो बिल्ड नंबर दिखाई देगा और इस पर आपको सात बार टाइप करना है। अब दोस्तों आप जैसे सात बार टाइप करेंगे आपके फ़ोन में एक नई सेटिंग ओपन होगी डेवलपर ऑप्शन, तो आपको सिंपली उस सेटिंग में जो है चले जाना है। अब दोस्तों सबसे नीचे आपको डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग मिल जाएगी, तो यहाँ पर आपको आना है, उसके बाद आपको नीचे चले जाना है। अब दोस्तों यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको ढूंढ लेनी है जो कि मैं आपको ढूंढ के दिखा देता हूं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग मिल जाएगी बैकग्राउंड चेक के नाम से। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है, इस पर आप टाइप करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी एप्लीकेशंस हैं जिनकी वजह से आपका फ़ोन स्लो चार्ज हो रहा है, क्योंकि बैकग्राउंड में ये काफ़ी ज़्यादा जो है आपके फ़ोन में रन कर रहे हैं, तो आपका सीपीयू काफ़ी हाई लोडेड हो रहा है, तो इन्हें सभी को आपको बंद कर देना है। ओके, ये इतना काम कर देना। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से बाहर निकल आना है। अब दोस्तों इन तीन सेटिंग को करते ही आप देखेंगे कि आपकी चार्जिंग स्पीड काफ़ी बढ़ जाएगी और इस तीसरी सेटिंग से तो दोस्तों कमाल ही हो जाएगा। लेकिन अब दोस्तों आपको अपने फ़ोन में चौथी सेटिंग करनी है और उसको करते ही दोस्तों आप देखेंगे कि आपके फ़ोन की स्पीड जो है वो काफ़ी बढ़ जाएगी। तो अब दोस्तों आपको सेटिंग में जाना है। आप सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको आना और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना बैटरी।
इस तरीके से आपको बैटरी लिख के सर्च करना। आप दोस्तों ऊपर फर्स्ट नंबर पर ही आपको बैटरी की सेटिंग मिलेगी, इसको आपको ओपन करना है, नीचे आना है और यहाँ पर मोर बैटरी की सेटिंग होगी, इस पर आना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखते हैं फास्ट चार्जिंग की सेटिंग दी हुई है जो बंद है। अब दोस्तों अगर आपके फ़ोन में भी फास्ट चार्जिंग की सेटिंग बंद है तो फिर आपका फ़ोन फास्ट कैसे चार्ज होगा। अब हो सकता है गलती से सेटिंग बंद हो गई हो या फिर आपको इस सेटिंग के बारे में पता ही ना हो, तो इस सेटिंग को आपको ऑन करके ही रखना है। ओके, तो बस दोस्तों इतना करने के बाद आप अपने फ़ोन की जो स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम है उसे हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। दोस्तों आप लोग इन सेटिंग की मदद से अपनी चार्जिंग स्पीड को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.